द हिंदू से लिया हुआ न्यूज है, न्यूज है fugitive radical preachers Amritpal Singh calls for Sarbat Khalsa, ठीक है ना। तो sarbat khalsa की जो है वो demand किया जा रहा है किसके द्वारा? sarbat khalsa की demand जो है वो amritpal singh के द्वारा की जा रही है। He ask Akal Takht chief to hold a congregation of Sikhs to discuss issue related to Punjab and the Sikh community, है ना। तो ये Amritpal जो है वो किस किसी के बारे में बात कर रहा है कि sarbat khalsa के बारे में बात कर रहा है, जिसका मांग किया Amritpal ने और कहा कि सिखों की जो है सबसे बड़ी सभा हो जिस पर पंजाब और सिखों के बारे में जो है बात किया जाए, सिख धर्म के ऊपर जो है बात किया जाए। अभी जब हम इस टॉपिक पर चर्चा करेंगे दोस्तों तो हम बात करेंगे कि sarbat khalsa क्या है और सिखों की जो सबसे बड़ी सभा है जिस पे maharaja ranjit singh ने जो है रोक लगा दी थी, वो सभा क्या है। खालिस्तान समर्थक माना जाता है amritpal singh को और पंजाब पुलिस ने पिछले तेरह दिनों से जो है इसकी खोज के लिए अपनी कमर कस ली है। दिन रात एक कर दिया पंजाब पुलिस ने amritpal singh को खोजने के लिए। कई सारे video आ रहे हैं जिस video के माध्यम से ये बताया जा रहा है कि amritpal singh कभी यहां है कभी वहां है, लेकिन अभी तक पुलिस जो है उसको खोज नहीं पाई। लेकिन इसने एक video बनाया और video बनाकर इसने एक खुला चैलेंज दिया है और बुधवार को यह video जारी किया है जिसमें amritpal singh ने कहा है कि पुलिस उसका बाल भी बांका नहीं कर सकती और उसके साथ उसने बैसाखी पर जो है वो sarbat khalsa बुलाने की जो है वो मांग रखती है। प्रश्न यही है कि sarbat khalsa क्या है, इसका महत्व क्या है और इसे बुलाने के पीछे इसकी मांग क्या है। दोस्तों ये टॉपिक जो है कहीं ना कहीं आपके इंडियन आर्ट एंड कल्चर से संबंधित है और इंडियन हिस्ट्री से भी संबंधित है, जो कि आप सभी को जानने के लिए इच्छुक है। उम्मीद है कि आप जो है, ठीक है, उम्मीद है कि आप जो है इस चीज को जो है वो समझेंगे। और Amritpal ने पहले video में बोला क्या है उसके बारे में भी बात करें तो Amritpal जब कहा जा रहा है, जब पुलिस की गिरफ्तारी की बात की जा रही है तो उसने कहा कि देखिए यह मेरे सिर्फ गिरफ्तारी का मामला नहीं है, मुझे गिरफ्तारी देने से कोई डर नहीं है। सरकार के मंशा गिरफ्तारी की होती तो घर से कर सकती थी। गिरफ्तारी पे Amritpal ने कहा कि कोई भी उसका बाल बांका नहीं कर सकता है, वो बिल्कुल ठीक ठाक है। Amritpal ने भारत और विदेश में रह रहे सिख लोगों से कहा है कि उन्हें एक साथ आकर अन्याय के खिलाफ लड़ना होगा, सिखों के बड़े मकसद के साथ आना चाहिए। सरकार ने महिलाओं और बच्चों के ऊपर बहुत सारे अत्याचार किए हैं। सरकार ने अकाल तख्त के अल्टीमेटम को भी नहीं माना है। जत्थेदार को स्टैंड लेना चाहिए और sarbat khalsa में जो है वो भाग लेना चाहिए। जत्थेदार को तेरह अप्रैल को तलवंडी साबो स्थित दमदमा साहिब में sarbat khalsa बुलाना चाहिए। दरअसल श्री अकाल तख्त के जत्थेदार ने पंजाब सरकार को जो है वो अल्टीमेटम दिया है, जिसके बारे में हम लोगों ने इसके पहले के video में देखा है। और ऑपरेशन Amritpal के नाम से जो पंजाब पुलिस दस दिन से जो भी लोगों को पकड़ी है उनको चौबीस घंटे में रिहा किया जाए, ये सारी बातें हुई हैं। और कहा यह जा रहा है Amritpal के द्वारा कि देखिए पुलिस ऐसा कुछ नहीं कर रही। तो Amritpal अपने पूरे video के माध्यम से अकाल तख्त से एक ही चीज की अपील कर रहा है और वो अपील किसकी कर रहा है? sarbat khalsa के बुलाने की मांग कर रहा है। और sarbat khalsa में कह रहा है कि देश दुनिया में कहीं भी सिख हैं तो वो सभी के सभी इस sarbat khalsa में जुड़े।
इससे सीधे सीधे एक बात पता चलता है कि Amritpal अपनी निजी एजेंडे को जो है वो sikh community के साथ जोड़कर जो है ये धार्मिक लड़ाई बनाना चाहता है। अब प्रश्न आपके भी दिमाग में होगा कि sarbat khalsa है क्या जिसकी मांग जो है वो Amritpal कर रहा है। ठीक है, तो sarbat khalsa के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो 1708 सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह की सिख मिसल ने पहली बार sarbat khalsa का बुलाया था। और sarbat khalsa की बात करें तो सरबत का मतलब होता है सभी और khalsa का मतलब होता है सिख। तो sarbat khalsa का मतलब होता है सभी सिखों की एक सभा। सोलहवीं शताब्दी की अगर हम बात करें तो सिख के जो चौथे गुरु थे जिनका नाम था गुरु रामदास, उनके समय एक प्रथा शुरू हुई थी। इसमें दो बार एक साल में जो है दो बार सिख समुदाय एक जगह जो है जुटता था और यह जुटान जो है वो बैसाखी और दिवाली पर होती थी। समुदाय के सभी लोग जो है वो आपस में इकट्ठा होते थे, मिलते थे, जुलते थे और समय-समय पर सिखों के साथ इनका जो आपस में मिलना जुलना था, इसमें वो राजनीति पर जो बदलाव हो रहे हैं उस पर वो चर्चा करते थे। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो sarbat khalsa क्या था कि सिख यहाँ मिलते थे और जो भी चर्चाएं होती थी वो चर्चाओं का केंद्र जो है वो sarbat khalsa होता था। 1716 की बात है, बंदा सिंह बहादुर के शहीद होने के बाद khalsa बिखर गया। उन्होंने अपने सेना नायक को जो है खो दिया और दूसरी तरफ सिखों पर मुगल सेना जो है वो कहर बरपा रही थी। इस नरसंहार से मोर्चा लेने के लिए दल khalsa का जो है वो निर्माण किया गया। यह दल khalsa आगे चलकर तरुण और बुढ़ा दल बन गया और यही सिख मिसल यानी कि सिखों के मिलिट्री यूनिट्स का जो है वो आधार बना। 18वीं शताब्दी, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह के निधन के बाद सिख मिसल यानी कि मिलिट्री यूनिट्स ने समुदाय में अधिक महत्व के लिए राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए sarbat khalsa को जो है बुलाना शुरू कर दिया था। सिख मिसल युद्ध के रणनीति पर बातचीत के लिए अकाल तख्त पर मिलते थे। 19वीं सदी में सिख साम्राज्य के संस्थापक थे maharaja ranjit singh. उन्होंने sarbat khalsa बुलाने की जो प्रथा थी उसको समाप्त कर दिया। तकरीबन 200 साल बाद पहली बार अगर हम बात करें तो 26 जनवरी 1986 को खुले तौर पर जो है वो sarbat khalsa बुलाया गया था। स्वर्ण मंदिर में जो हुआ था उसी से sarbat khalsa में भारत सरकार के खर्च पर अकाल तख्त के निर्माण का जो प्रस्ताव था उसको ठुकरा दिया गया। लाखों सिखों की मौजूदगी में यह फैसला किया गया कि ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान क्षतिग्रस्त अकाल तख्त को कार सेवा के जरिए जो है वो बनाया जाएगा और sarbat khalsa ने सिख स्वशासन के लिए संघर्ष करने का भी इसमें फैसला किया था। उन्नीस सौ चौरासी के बाद 1986 में हमें यह देखने को मिलता है। तब केंद्र में इंदिरा गांधी सरकार थी उन्नीस सौ चौरासी, सुरजीत सिंह बरनाला जो है पंजाब के मुख्यमंत्री थे। दोनों ही सरकारों ने पहले इस प्रस्ताव में सिखों के आत्मसम्मान से जुड़ा मुद्दा माना, लेकिन दूसरे प्रस्ताव में खालिस्तान की अलगाववादी मांग की भड़काने की कोशिश के रूप में इसको देखा। अब इन दो बड़ों फैसलों में हुआ क्या कि 1986 में sarbat khalsa ने अकाल तख्त के जत, जो जत्थेदार थे जिनका नाम था ज्ञानी कृपाल सिंह को हटा दिया और उनकी जगह जनरल सिंह भिंडरवाला के जो भतीजे थे जिसका नाम था जसबीर सिंह रोडे, उसको जत्थेदार बना दिया।
तकरीबन सभी दीवारों, एंट्रेंस गेट और मेंज पर भिंडरवाला और उसके साथ ही साहिब सिंह और अमरीक सिंह सोधी के जो है वो पोस्टर लगाए गए। पूरी दुनिया में सिख संगठन के लोग जो हैं वो sarbat khalsa में पहुंचे और इसके बाद से सिख पंथ से संबंधित जो भी मुद्दे थे उसके फैसले के लिए कई बार जो है वो sarbat khalsa जो बुलाया गया। sarbat khalsa देश और दुनिया के सिख समुदाय के संगठनों का जो है वो प्रतिनिधि करते हैं। अब sarbat khalsa से जुड़े एक चीजों पे हम टाइमलाइन पर बात करें तो हमने कहा 1708 सिखों के दसवें गुरु गुरु गोबिंद सिंह के सिख मिशन ने पहली बार sarbat khalsa बुलाया। 1723 तख्त khalsa और बंदे के बीच टकराव की वजह से sarbat khalsa बुलाया गया और दोनों पक्षों के बीच संघर्ष सुलझाया गया। 1726 भाई तारा सिंह वान के निधन के बाद sarbat khalsa बुलाया गया। गुरमाता की परंपरा शुरू हुई। गुरमाता यानी कि sarbat khalsa के फैसले। 1733 मुगल सरकार ने पंथ को नवाब मानने और जागीर देने के प्रस्ताव दिए। इस पर विचार करने के लिए इसे बुलाया गया, प्रस्ताव को मान लिया गया। 1745 इसमें सिखों की 25 जत्थेदारियां बनाने की बात हुई। तय हुआ कि हर एक जत्थेदारी में 100 सिख रहेंगे। 1748 khalsa के 11 मिसले जो है बनाने का गुरमता जो है वो पास किया गया। 1805 maharaja ranjit singh ने sarbat khalsa पे जो है वो प्रतिबंध लगा दिया। 26 जनवरी 1986 ऑपरेशन ब्लू स्टार के बाद sarbat khalsa की शुरुआत फिर हुई। यहां 5 लोगों की पंथिक समिति बनाने का जो है वो फैसला लिया। 10 नवंबर 2015 इसे शिरोमणि अकाली दल अमृतसर के नेता सिमरनजीत सिंह मान और यूनाइटेड अकाली दल के नेता मोहकाम सिंह ने बुलाया। करीब 6 लाख सिखों ने इसमें भाग लिया। इस sarbat khalsa में 13 प्रस्ताव जो हैं वो पारित किए गए। अब आपके दिमाग में प्रश्न होगा कि sarbat khalsa बुला कौन सकता है? तो दोस्तों sarbat khalsa के बारे में बात करें तो इसको लेकर काफी विवाद होता रहता है कि कौन इसका आयोजन कर सकता है। जानकार जो हैं इस धर्म से वो सीधे यही बताते हैं कि इसका आयोजन सिर्फ अकाल तख्त को ही sarbat khalsa बुलाने का अधिकार है, क्योंकि अकाल तख्त सिखों की सर्वोच्च धार्मिक संस्था है। अकाल तख्त के मुखिया को जत्थेदार कहते हैं, जो अन्य प्रमुख सिख प्रतिनिधियों के धर्म और मर्यादा से जुड़े फैसले लेते हैं। sarbat khalsa में जो भी फैसला होता है तख्त साहिब के जत्थेदार कौम को उसका पालन करने का आदेश दिया जाता है। हालांकि 2015 में जो sarbat khalsa के बारे में मैं बात कर रहा था, जो कि इमेज में मैं आपको दिखा रहा था, ये शिरोमणि अकाली दल के नेता सिमरनजीत सिंह और यूनाइटेड अकाली दल के नेता मोहकाम सिंह ने बुलाया था। ठीक है, तो ये आपकी स्क्रीन पर ये न्यूज था। उम्मीद है कि आप समझ सकते हैं कि इस जो sarbat khalsa की जो बातें इस समय, ठीक है ना, sarbat khalsa की अगर जो हम बात कर रहे हैं तो वो बात क्या है। उम्मीद है कि ये बातें आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें तो आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम या एकेडमिक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Unacademy से ANUP10 कोड का यूज करके आप Subscription ले सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों उत्तर प्रदेश पीसीएस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो उत्तर प्रदेश के यूपी के जो टॉप एजुकेटर हैं इनके साथ आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। और ये पूरा प्राइस प्लान है दोस्तों, और इस समय 25% जो है वो ऑफ चल रहा है, 25% जो है वो ऑफ चल रहा है और इस ऑफ का जो है वो लाभ उठा सकते हैं। यूपी पीसीएस प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स जो है 2023 को ध्यान में रखते हुए चल रहा है। इसके अलावा सीसेट का बैच चल रहा है, सभी का लाभ उठाएं। ये सारे एडवांटेज हैं, इन सारे एडवांटेज का भी लाभ उठा सकते हैं। न्यूज़ अभी और भी है, उस पर भी हमें ध्यान देने की आवश्यकता है, उस पर भी हम ध्यान देंगे, ठीक है ना। तो कैसा लग रहा है सेशन बताइए, जानकारियां नई नई हो रही हैं कि नहीं ये भी बताइए, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं और अगला न्यूज़ क्या है।